हलो स्टुडेंट्स दिस अभिशेख हीर और स्वागत है आपका हमारे चैनल स्टडी क्लास पर तो स्टुडेंट्स बहुत सारे कमेंट्स आये थे जिसमें बच्चों ने ये सवाल पूछा था कि MPTT वर्गतीन के लिए जो बारविम प्रतिशत होना चाहिए कितना होना चाहिए minimum percentage कितना होना चाहिए तो अभी तक सितंबर में 24 सितंबर में जो परिक्षा होने जा रही है MPTT की उसके लिए कोई rule book नियम पुस्तिका आई नहीं है तो हम पुराने वाले नियम पुस्तिका पर जाएंगे डिएड बर्सिस बीड का जो फैसला हुआ सुप्रीम कोट में कि बीड वाले प्रात्मिक सिख्षक नहीं बन सकते वो फैसला माने रहेगा वो बदले बाकी सब तो सेम रहेगा यानि पहले सरकार ने जो नियम बना रखे थे पीबी प्रोफेशनल एक्जामेशन बोर्ड ने या मद्यपरदेश सरकार ने कि मद्यपरदेश में अगर टीचर भरती करनी है प्रात्मिक वाली तो क्या नियम होंगे पहले नियम ये था कि बीडवाले भी शामिल हो सकते है डीडवाले भी बड़ अब सुप्रिम कोड के फैसला आने के बाद जो अभी सुप्रिम कोड का फैसला है होज़ार 23 चोबिस में उस फैसले के हिसाब से कोई भी बीडवाला प्रात्मिक सिक्षक लिए पात्र नहीं हो जो पहले सिलेक्ट हो गए थे फैसला आने के पहले सिलेक्ट हो गए थे उनकी नियुक्ति हो रही है तो अभी कमेंट में कई लोग आयते सर्फ फैसला आने के पहले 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 उन्होंने परिच्छा दी थी पास हो गए थे और उनकी नियुक्ति होने वाली थी भरती परि कि यह जो percentage चाहिए बारवी में, वो कितने percent चाहिए, देखो, पहली बात सबसे main, अपने दिमाग में बिठा लो, चाहे आपने commerce से किया हो, चाहे आपने गणीत संकाय से किया हो, चाहे आपने जी विज्ञान biology से किया हो, या फिर आपने arts से, याने कि class संकाय से किया हो, याने सबी लोग बारवी अगर पास हैं यानि कहीं भी आप नियम पुस्तिका दिखोगे तो ठीक है तो यह आप देखो 2021 में नियम पुस्तिका जो आई थी उसके इसाब से क्या था तो उसके इसाब से देखो सब्सक्राइब है कि पुराने सारे इसाब का конфdon क्लिएर हो जाएगा ठीक प्हली बात वे कम से कम 50 परतिशत अंक जी हाँ पचपन परसेंट, साइट परसेंट ये नहीं ये पचास प्रतिशत अंक होने चीए कम से कम और ओभी कहाँ हाईर सेकंडरी में ठीक है अब ये नहीं बोला कि हाईर सेकंडरी याने बारवी हाईर सेकंडरी मतलब बारवी तो कक्षा बारवी ये नहीं बोला कि गणी संकाय से, जी विज्यान संकाय से, कॉमर्स से, आर्ट से से नहीं बोला, बस हायर सेकंडरी, यानि आप किसी भी फिल्ड के हो, या दखे, यह पातृता परिक्षा है, भरती परिक्षा नहीं, क्योंकि भरती में जब आप भरती होते तो आपको एक विश्य पढ़ाना होता है, तो फिर वहाँ विश्य मायने रखता है, यह तो पातृता परिक्षा है, टीचर बनने के लायक हो की नहीं, तो इसके लिए विश्य मायने नहीं रखता है फिलाल, यह ध्यान में रखेंगे आप ठीक है, इसलिए यहां बारवी मे आपके हैं बारवी में और साथ ही साथ क्या प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्श का डिप्लोमा यानि कि DLA जी हां प्रारामीक शिक्षा में दो वर्स का डिपलोमा जी से हम DLA, BSTC, JBT, इनके नाम से जानते हैं, यह अगर आपने कर रखा है, तो आप पात्र होंगे, या फिर इसके आथवा में पहले दिया था कि, शिक्षास्तना तक बीड, अब यह जो फैसला था, यह जो नियम पु को सिक्षक बनना है, मालो, मद्यपरदेश की सिक्षक पातरता परिश्यादे नहीं है, तो उसको 50 नहीं, उसको 55% पर लिया जाएगा, ठीक, ऐसा होगा, तो बारी में आपका कितना परतिशत होना चाहिए भाई, आपका 50% मिनिमम होना है चाहिए, और दो वर्ष का कोई डिप्लोमा आपका होना चाहिए, और complete नहीं, जारी, अब यह जो नियम है, मद्यपरदेश स जो भी लोग D-EDру पास किये हैं, D-ED में पढ़ रहे हैं, D-ELEAD में आडमिशन ले लिया है, प्रथम वर्ष में क्यों नहीं हो, वो पात़तिशा परिच्छा पास कर सकते हैं, हाँ, पात़तिशा पास करने से नोक्री तो मिलती नहीं है, इसलिए यहाँ अग्दम जो आपका डिपलोमा है वो डिएलेड का, वो पास होना नहीं चाहिए, सिर्फ एडमिशन भी लिया है, तो भी आप दे सकते हो, क्योंकि ये एक्जामिनिशन वो है, जिसको आप दे के टेस्ट कर रहे हो, कि आप टीचर बने लाइक हो की नहीं, और जब ये पातवरता परिक्षा होती है, तो उसके भरती परिक्षा लगबग एक-दो साल बाद ही होती है, और डिपलोमा तो दोई साल का होता है, यानि भरती परिक्षा आने तक आप डिपलोमा भी हो जाएगा, पास कर जाओगे, इसलिए सरकार ने अलाव कर दिया है, कई कई राज्यों अलाव नहीं कर रखा, लेकिन मद्यपरदेश के सरकार ने, मद्यपरदेश राज्य में, ये अलाव कर दिया गया है, कि जो डिलेट के प्रसम वर्ष में हो, डिलेट के दूतिय वर्ष में हो, वो MPTT पातवरता परिच्छा दे सकता है यह ध्यान रखिएगा ठीक तो आई होप आपको डाउट क्लियर हो गया होगा मेन कॉंक्लूजन 50% अकर बारी में है तो MPTT के परिच्छा दे सकते हैं बारी राज्यवालों के लिए 55% रहेगा यह ठीक है और बाकी जो इस एक 100% नियम जो है वो आने से पता चलेगा जब रूल बुक आईगी तो रूल बुक तो अभी तकाई नहीं है जैसी रूल बुक आईगी मैं आपको बता दूँ इसके लिए आप पहले क्या करो सब्सक्राइब करके बेल ओंटिशन और पर रख दो तो आपको पड़ से वह Santi करश कर सकते हमारे चीनल पर जाकर देखेंगे तो रहां सिर्फ सिक्षभरती की परिक्षा की हो रही है जी हां सिक्षभरती सिक्षभरताई परिक्षा एंपटेट इसकी तयारी वहांँ पर हो हां रही है तो ये वो चैनल सिर्फ सिख्षभरती से डीडिकेटेड 허ceğim warto और एड़ी क्लास जय हिन जय भारत